साथियो, आज हम एक ऐसे प्लांट की बात करेंगे, जो फैबेशी के कुलका है, जिसको चक्रमर्दवे पनवाड भी कहते हैं, जिसका नाम केशिया तोरा है, इंडिया में केशिया की 500 से पूरे वर्ल्ड में 500 से 80 से ज़्यादा स्पीसिज पाय जाती हैं, और इंडिया में के 40 से ज़्यादा स्पीसिज पाय जाती हैं, इसमें आप देख रहे हैं कि complex leaves होते हैं, और leaves का जो टेस्ट होता है, वो मेथी के जैसे होता है, इसका प्रोपेगेशन, इसके अंदर जो पौड होती है, पौड के अंदर बीज होते हैं, कई जिगे इसका जो ये पौड है, इसक पौडर भी substitute के रूप में इस्तमाल किया जाता है, आज हम इसके पत्तों वे इसके बीज का ओस्दीगुनों की चर्चा करेंगे, सीड के माध्यम से इसका प्रोपेगेशन आसानी से हो जाता है, इसके जो पत्र होते हैं, उसका 10 से 15 ml सुरस बनाकर, यानि की fresh juice बनाकर, और ह हम अगर देते हैं, तो liver detoxification करता है, इसके साथ साथ इसके बीज का paste हम अपलाई करते हैं, वीटी लिगो, वीटी लिगो एक समस्या होती है, स्किन की, जिसके अंदर स्किन के ऊपर white patches आ जाते हैं, जिसको लिकुट अर्मा भी हम कहते हैं, तो इसके बीज का paste बनाकर, उसके उपर हम लगाते हैं, वे 10 से 12 ml juice सुरस बनाकर पत्तों का पिलाते हैं, ध्यान ये रखना है, इसके अंदर anthraconone glycoside पाया जाता है, नफ्तो पाया जाता है, तो anthraconone glycoside के कारण इसकी विरेचक प्रोपर्टी भी होती है, और यह है, इंटस्टाइन को नरिस करता है, लेकिन ज्यादा मात्रा में लेने के बाद, नोस जिटिंग और वोमिटिंग जैसे इस्तिती हो सकती है, एंट्राकonone glycoside वैसे सेफ होता है, और पेट को साफ करने में काम करता है, ओबिसीटी में भी यह फायदा करता है, और भी हम देखेंगे कि इसके जो पत्र हैं, कई बार जब चोटे बच्चों को दांत निकलते हैं, तो उसको हलका फीवर जैसा बन जाता है, उसके इसमें भी इसका decoction बना के बच्चे को 5-7 ml दिया जा सकता है, आसानी से बच्चे के दांत निकल जाते हैं, और डारिया जैसे इस्तिती जो बनती है, उसमें भी आराम हो जाता है, य आँखों की रोशनी को बढ़ाने में भी कारे करता है आँखों की रोशनी बढ़ाता है सारी जो एक्टिविटीज हैं लीवर के माध्यम से यह करता है लीवर का जो रेमीडियेशन है उसके साथ साथ यह क्या करता है ब्लड को प्यूरिफाई भी करता है ब्लड प्यूरिफिक लिकोक्षिन बनाकर अगर शनान किया जाए तो शरीर के उपर होने वाले रिंग वॉम्स हैं, दाध हैं या खुजली की जो समस्या है वो भी दूर हो जाती है। इसके पत्र का सोरस लेना चाहिए और इसके बीज का पेस्ट बनाकर अपलाई करना चाहिए लिकोडर्मा में असानी से यह हर प्रकार की समस्या को दूर करता है। इंडिया में कहीं कहीं वाइल्ड ये रोड किनारे पाया जाता है जो कि इसकी सेकंड अदर स्पीसीज है जिसको हम केशिया ऑक्सिडेंटलिस के नाम से जानते हैं। जबकि ये केशिया तोरा है इसको चक्रमर्द भी कहते हैं। एकसेस मात्रा में लेने से वोमिटिंग आ जाती है और ज्यादा डाइरिया जैसी इस्तिती पैदा हो जाती है। इसको लेना चाहिए। इसके अंदर फ्लेवनाइड, आइसो फ्लेवनाइड, गलाइकोसाइड, नेफ्तोपाइरोन और भी कई परकार के मिनरल्स इसके अंदर पाए जाते हैं। मेती जैसा इसके पत्तों का टेस्ट होता है, इसलिए यूज करने से पहले एक बार अच्छे से जाच पर ताल कर लें, तब ही इसका इस्तमाल करें। आज के लिए धन्यवाद।